मध्य प्रदेश के सात कांवड़ियों को उत्तर प्रदेश के हाथरस में डंपर ने रौंद दिया। पांच के मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक ने अस्पताल में दम तोड़ा। ये सभी हरिद्वार में गंगाजल लेकर ग्वालियर लौट रहे थे। मृतक कांवड़िए ग्वालियर के उटीला थाना इलाके में बांगीपुरा गांव में रहने वाले थे। कांवड़ियों के शव में ग्वालियर लाए गए हैं। गांव वालों और परिजन ने बड़ा गांव खुड़ैरी में रोड पर सभी छह शव रखकर चक्काजाम कर दिया है। घटना शुक्रवार देर रात सवा दो बजे की बताई जा रही है। मौके पर मौजूद एक कांवड़िए ने बताया कि हम एक ढाबे पर खाना खा रहे थे, तभी ड्राइवर ने डंपर चढ़ा दिया। हादसा हाथरस में कोतवाली सादाबाद बड़ाहर चौराहे पर हुआ। आगरा जोन में एडीजी राजीव कृष्ण ने बताया कि घटना के बाद ड्राइवर डंपर लेकर भाग निकला। बयालीस लोगों का जत्था एक साथ गंगाजल लेकर जा रहा था। हादसे में जबर सिंह, रणवीर सिंह, मनोज पाल सिंह, रमेश पाल, नरेश पाल और विकास की मौत हुई है। हाथरस डीएम रमेश रंजन ने सभी मृतक कांवड़ियों के परिजन के एक एक लाख रुपए मदद देने की घोषणा की है। हादसे में घायल अभिषेक पाल ने ग्वालियर लाकर बिरला हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। हाथरस एसपी विकास कुमार वैद्य ने बताया कि हादसा सादाबाद ग्वालियर रूट पर हुआ। यह रूट कांवड़ यात्रा में पारंपरिक रूट नहीं है, इस कारण से रूट पर कांवड़ियों के लिए ट्रैफिक बंद नहीं किया जाता। पारंपरिक रूट पर कांवड़ियों को सुरक्षित रास्ता देने के लिए ट्रैफिक बंद किया जाता है। ग्वालियर के उटीला थाना प्रभारी अवधेश ने बताया कि मृतकों के परिवार को घटना की जानकारी दे दी गई है। ग्वालियर से उटीला 25 से 30 किलोमीटर दूर है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने छह कांवड़ियों की मौत पर दुख जताया। उन्होंने दिवंगतों की आत्मा की शांति की कामना करते हुए मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। जिला प्रशासन के अधिकारियों को घायल से बेहतर इलाज कराने के निर्देश दिए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी घटना पर दुख जताया।
ट्रक वाला इन पर चढ़ा के चला गया है। हम लोग खाना खा रहे थे पीछे ढाबा पे, हमको पता नहीं कौन सा। हाँ, चार पांच लोगों की जान भी गई।
कौन कौन लोग थे, जानते हो उनको?
मैंने सही नहीं देखा, उसमें एक मेरे ताऊ भी थे, भैया भी थे, चाचा भी थे।
हाँ। कहाँ जा रहे थे ये कावड़ लेके?
ग्वालियर।
ग्वालियर जा रहे थे।